काला धन वापसी नहीं हुई और बाद बाकी जो जिन जितने लोगों के मतलब बैंक में पैसे जमा थे मतलब वो और बाहर निकल गए मतलब जिससे पब्लिक को नुकसान हुआ है मतलब बहुत भारी।
नोटबंदी से कनिए कोई फ़ायदा नहीं हुआ नुकसान ही हुआ है।
नुकसान है भैया मेरे तो चले ही ना धरे हैं घर में। मेरे तो नुकसान हुआ है फ़ायदा कहाँ से है वो?
नमस्कार, मैं हूं वेद और आप देख रहे हैं News Now India. मैं पहुंचा हूं बुलंदशहर के एक गांव में और आज के दिन 8 नवंबर को नोटबंदी हुई थी। पाँच साल बीत चुके हैं, तो लोगों से जानेंगे कि इनको फ़ायदा हुआ था या नुकसान हुआ है। तो आइए इनसे बात करते हैं। हाँ भैया, क्या नाम है आपका?
जी मेरा नाम है दीपक।
अच्छा, नोटबंदी हुई थी, उससे फ़ायदा हुआ आपको?
जी। नहीं फ़ायदा तो नहीं नुकसान ही हुआ है मगर नोटबंदी भी होनी ज़रूरी थी कि हमको ही नहीं बहुत से लोगों को नुकसान भी है बहुत से लोगों को फ़ायदा भी हुआ है। इस चीज़ को नहीं कह सकते आपका नुकसान ही है या फ़ायदा ही है मगर ये होना ज़रूरी था।
अच्छा ठीक है, ठीक है। हाँ अम्मा, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम है कृष्णा।
अच्छा, आपको नोट नोट जो चेंज हुए थे, बल्दी हुई थी, सब फ़ायदा हुआ आपको?
हम्म। नुकसान है भैया मेरे तो चले ही ना धरे हैं घर में।
तो आपने चला ही नहीं है,
चला चले कहाँ थे जब बंद है गए एक संग बैंक में कोई झांकनी ना दे तो चलाते कहाँ थे?
तो उससे फ़ायदा हुआ है नुकसान हुआ है?
मेरे तो नुकसान हुआ है फ़ायदा कहाँ से है वो?
अच्छा ठीक है। हाँ, क्या नाम भाई साहब आपका?
देवकी नंदन।
हाँ, तो आपको फ़ायदा हुआ नोटबंदी से?
नहीं मेरे को तो नुकसान है बहुत।
क्या नुकसान हुआ है?
बहुत नुकसान है मेरे नोट ही नहीं चले साले उसमें बैंक में लिए ही नहीं उन्होंने। क्यों ना चल रहे चल रहे हैं?
हाँ।
नहीं लिए उसमें बैंक ने।
अच्छा,
जिस बैंक में मेरा खाता था वहाँ तक पहुँच ही नहीं पाते भीड़ ही इतनी थी।
नहीं, सरकार ने चेंज कराए थे कि नकली नोट भी छपते थे, उसको बंद करने के लिए काला धन विदेश से लाया जाएगा। क्या काला धन वापस आया?
नहीं आया। कोई काला धन वापस नहीं आया हिंदुस्तान के अंदर।
अच्छा ठीक है, और लोगों से बात करेंगे, बहुत सारे लोग हैं यहाँ पर। हाँ भैया, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम विनोद कुमार है।
हाँ जो विनोद जी, बताइए क्या आपको नोटबंदी से फायदा हुआ?
नहीं, इससे मुझे नहीं लग रहा है किसी को फ़ायदा हुआ होगा क्योंकि सभी लोगों के जितना बैंक बैलेंस था उन्होंने मतलब सब निकाल के और डर से और सब यूज़ कर लिया और बाद बाकी जो वेस्ट कर दिया जो सारा पैसा तो फिर दोबारा जमा नहीं कर पाए तो उससे सब नुकसान ही है उससे कोई फ़ायदा नहीं हुआ है मतलब नोटबंदी से।
अच्छा नहीं, सरकार ने सोचा था कि नोट चेंज करने से जो नकली नोट छपते थे हमारे भारत के अंदर, कि उससे बदलाव आएगा और काला धन विदेश से आएगा, क्या आया?
नहीं, ऐसा तो कुछ नहीं हुआ मतलब कोई काला धन वापसी नहीं हुई और बाद बाकी जो जिन जितने लोगों के मतलब बैंक में पैसे जमा थे मतलब वो और बाहर निकल गए मतलब जिससे पब्लिक को नुकसान हुआ है मतलब बहुत भारी।
अच्छा, तो नुकसान हुआ है। हाँ ठीक है, आइए इधर आइए।
हाँ।
हाँ, क्या नाम भैया आपका?
आ, मेरा नाम महेश चंद है।
हाँ और पूछिए लाभ पूछिए हाँ बोलिए।
मैं पूछ रहा हूँ आपसे नोटबंदी से आपको फायदा हुआ है या नुकसान हुआ?
देखो नोटबंदी से नहीं कोई फ़ायदा नहीं हुआ, नुकसान ही हुआ है। क्योंकि नोटबंदियों में इतनी शादी हो रही थी तो पैसा भी मतलब इतनी दिक्कत आ रही थी पैसे भी निकल रहे थे। और जो कुछ लोग ऐसे हैं, गरीब आदमी हैं, जो कि दूसरों से मांग रहे हैं, उनके पैसे मतलब बैंक में हैं और बैंक में से निकालने में बहुत दिक्कत आ रही थी। अब बताओ वो जो लोग हैं, शादी कहाँ से कराएँ? शादी में मतलब बहुत पैसा की ऐसी दिक्कत आई कि मतलब लोग देखते रह गए हम क्या करें, कैसे करें। लाइनों में इतनी भीड़ थी कि मतलब लगते लगते पूरा दिन निकल जाता था।
अच्छा मोदी जी जी कह रहे थे कि काला धन वापस आएगा विदेश से।
देखो काला धन है कि कोई ऐसा कोई काले धन वाले कोई सीधे आदमी नहीं थे, बहुत तेज आदमी थे।
हम्म,
उन्होंने जो धन अपना जहाँ भी रखा रखा हुआ था वहाँ से अपना गायब कर दिया, ट्रांसफ़र कर दिया और उन पर कोई फ़र्क नहीं पड़ा। ये तो मतलब फ़र्क जो पड़ा है गरीब लोगों पे और जो मतलब जनता है जितनी उन पर परेशानी आई है।
अच्छा।
हाँ जी, ये मतलब
तो अ, कैसा लगा आपको नोटबंदी से?
देखो नोटबंदी से हमें तो कोई मतलब फ़ायदा लगा नहीं, नुकसान ही लगा है। क्योंकि इसमें जो लोग हैं जो परेशान है, जो मतलब छोटे छोटे लोग हैं, वो तो अपना काम बंद हो गए, उनकी मतलब दिक्कतें हो गई, नौकरी में परेशानी आ गई, वो क्या करते हैं मतलब बताइए। नोटबंदी में पैसों की मतलब दिक्कत हो गई, खाने पीने में मतलब बहुत परेशानी आने लग गई।
तो दिक्कत आ रही है पहले से?
जी जी जी।
तो पहले से सही नहीं है हिसाब किताब?
नहीं, कोई हिसाब किताब नहीं है मतलब इसमें तो। और मतलब काम फाम बंद हो गए, ढीले हो गए सब। जो कंपनियां हैं उनकी भी मतलब जॉब है वो कम हो गई, कम ले रहे हैं, तो कौन कोई ट्रांसफ़र नहीं हो रहा कोई भी माल, और ना ही मतलब तो पैसों की वजह से प्रॉब्लम आ रही है सब सामान में।
मेरा नाम योगेश है।
अच्छा। हाँ जी योगी जी क्या करते हैं आप?
मैं कुछ नहीं जॉब करता हूँ एक छोटी सी।
अच्छा आज पाँच साल बीत चुके हैं नोटबंदी को आपको फायदा हुआ है नुकसान हुआ है?
जी। नहीं फ़ायदा हुआ है उसमें।
फायदा हुआ है।
फ़ायदा हुआ।
क्या फायदा हुआ बताएंगे?
फ़ायदा फ़ायदा ये हुआ है कि जो काला धन था विदेश में वो काला धन वापस आया यहाँ से लौट के। और जो छोटे मोटे जो आदमी थे उनके लिए भी पैसा दिया है। जैसे किसी ने कह दिया कि हमारा नोट बदल देना या वो कर देना, मोदी जी ने पहले ही कह दिया था ये बात, कोई तुम्हारे लिए काला धन या वापस करने के लिए देता है तो आप उसको लौटाना नहीं। लोग बागों ने ऐसा हुआ कि खूब किसी के लिए कितना दिया, किसी के लिए कितना दिया, उनके खाते में, किसी के खाते में पाँच लाख पहुंच गए, जो आप आपने सुना होगा ज़ीरो बैलेंस से जो खाते खुले थे उन खातों में किसी के खाते में एक लाख रुपए हो गए, किसी के खाते में डेढ़ लाख रुपए हो, किसी खाते में कुछ हो गया, ऐसा खाते में सबके खाते में पैसा।
अच्छा ठीक है ठीक है। ये आपके गांव के हैं भैया? जरा दिखाओ कैमरामैन, आपके गांव के हैं?
ये जी जी जी।
तो ये तो कह रहे हैं कि कोई काला धन वापस नहीं आया।
नहीं नहीं आया है, कौन कह रहा है नहीं आया?
हाँ भैया बताइए।
देखो हमारे मतलब जितने भी गांव में जो अकाउंट खुले हुए हैं, किसी के अकाउंट में कोई पैसा नहीं आया। ये हम मतलब ये इनके कहने से मतलब बात नहीं हो सकती।
हम्म।
इतने अकाउंट खुले हुए हैं हमारे गांव में, किसी के अकाउंट में कोई भी मतलब अगर सौ रुपया बता दे तो उसके लिए मैं मान जाऊंगा कहाँ काला धन आया है या मतलब लोग बागों ने ट्रांसफ़र किया है। जब किसी के अकाउंट में कोई पैसा नहीं आया, आप कैसा कह सकते हो कि काला धन मतलब वापस आया है या ट्रांसफ़र हुआ है?
भाई साहब कह रहे हैं काला धन वापस आया।
और इसका मतलब प्रूफ क्या है? कोई प्रूफ है?
हाँ भाई साहब प्रूफ बताइए।
हाँ खाते हैं, खाते हैं, बहुत बहुतों के खाते में गए हैं।
क्या खाते हैं?
किसी ने कहा कि मेरे खाते में इतने पैसा है, किसी ने कहा कि मेरे खाते में इतने पैसा है। उनसे कहते हैं लोग बाग यूँ करके हमारे पैसा वापस दो, वो कहते हैं कि हमने कोई पैसा नहीं लिया आपसे।
आपके खाते में आया?
नहीं नहीं, हमारे खाते में नहीं आया, औरों के खाते में गया। मोदी जी ने बहुत बढ़िया काम किया था, नोटबंदी का बहुत बढ़िया काम किया था।
क्या काम किया बताओ?
ये तो
हाँ भाई साहब जवाब दो उनको।
अब मैं ये बताइए जब खातों में पैसा आया है तो इनके खाते में क्यों नहीं आया पैसा? इनके खाते में तो पैसा आना चाहिए था। इनके अकाउंट में कोई पैसा नहीं आया।
हाँ भाई साहब आपके खाते में क्यों नहीं आया?
और जो लोग मतलब बोल रहे हैं कि मतलब हमारे खाते में पैसा आया है वो लोग उन्हीं की पार्टी के लोग हैं जो मतलब बोल रहे हैं कि मतलब भाई हमारे खाते में पैसा आ गया है चाहे आया है नहीं आया है। हम कैसे मान सकते हैं कि मतलब उनके खाते में मतलब पैसा आया है? उन्होंने अपनी पासबुक दिखाई है या कोई अकाउंट नंबर दिखाया है अपना? अब इनके कहने से हम कैसे मान लेंगे जी मतलब किसी के अकाउंट में पैसा आया है? हम नहीं मान सकते ऐसा।
हाँ भाई साहब बताइए।
ऐसा है जी, देखो मेरे को ना तो मैंने किसी से पैसा लिया और ना ही मैंने किसी से ये कहा कि मेरे खाते में तुम पैसा डाल दो या मेरे लिए मैं आपके लिए चेंज करके दे दूँगा, वो दे दूँ। मैंने किसी से नहीं कहा। लोग बागों ने दिया है, लोग बागों ने औरों के लिए दिया है, उनके खाते में पैसा पहुंचा है। और आप अकाउंट चेक करवा के देख लीजिए, जिनका शून्य से जो खाता था उन खातों में डेढ़ डेढ़ लाख रुपए, एक एक लाख रुपए पहुंचा है। मोदी जी ने कोई गलत काम नहीं किया है। हम कह रहे हैं मोदी जी ने कोई गलत काम नहीं किया है,
अरे भाई साहब कैसी बातें कर रहे हो? पब्लिक भूखी मर गई लाइन में लग लग के नोटबंदी से पैसा नहीं रहा लोगों को आप कह रहे कि फायदा किया है।
फायदा किया है। मैं कह रहा हूँ कि ये कांग्रेस को करना चाहिए था पहले ही। कांग्रेस को कम से कम जैसे पहले ये पाँच साल में नोटबंदी होनी चाहिए, पाँच साल के अंदर चेंज होनी चाहिए करेंसी है, नई करेंसी होनी चाहिए।
जी बताइए नोटबंदी से फायदा हुआ?
ये सर कह रहे हैं इधर कि हर पाँच साल में नोटबंदी होनी चाहिए।
हाँ।
मोदी जी को ये फ़ोन करें अभी नोटबंदी का आदेश करें।
हाँ भाई बताइए भैया।
ऐसा है जी, जैसे मोदी जी हैं इस टाइम गलती कर रहे हैं, वो नोटबंदी करनी चाहिए, पाँच साल बाद तो नोटबंदी करनी चाहिए। हम कह रहे हैं, इस बात को कह रहे हैं कि मोदी जी इस टाइम नोटबंदी करनी चाहिए। जैसे हाँ हाँ, पाँच साल बीत चुके हैं, मोदी जी को करनी चाहिए, इस बात
पाँच साल पाँच साल तो बीत चुके हैं।
तो कहो ना फ़ोन करके उनसे बोलो।
को हम कह रहे हैं।
आपके कांटेक्ट है मोदी जी से फ़ोन करके कहो।
मेरे कॉन्टेक्ट मेरे कॉन्टेक्ट कहाँ है? मैं तो बस ये कि मोदी जी ने अच्छा किया था नोटबंदी में, मेरे को ये मालूम है।
फिर आपने कैसे कह दी पाँच साल बाद करें? किस लिए करा था? अच्छा आपके लिए अच्छा
भैया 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 सुनिए
हाँ
किसी पार्टी पे किसी पार्टी पे इतना पैसा नहीं था जितना बीजेपी पे था।
सुनिए सुनिए एक मिनट सुनिए सुनिए सुनिए। आप आपके आप आपके गांव के हैं ये?
किसी पार्टी ने खर्च करा पैसा?
है? हाँ, ये गांव के हैं हमारे।
हाँ गांव के हैं। हाँ भैया क्या दिक्कत है आपको नोटबंदी से?
दिक्कत बहुत दिक्कत है कि, कि बहुत परेशानी हुई।
परेशानी हुई?
क्या गिनवाएँ दिक्कत बताओ आपको हम।
तो कैसा लगा आपको नोटबंदी से?
बहुत ज़्यादा दिक्कत बहुत ज़्यादा दिक्कत आई सब आई मुझे नहीं सब आई।
नुकसान हुआ है या फायदा हुआ है? भाई साहब कह रहे हैं कि हमें तो कोई दिक्कत नहीं हुई है।
इन्हें दिक्कत क्यों? ये बीजेपी के आदमी है।
हाँ जी बीजेपी के आदमी भाई साहब।
नहीं नहीं, हम बीजेपी के आदमी नहीं है।
अब ये बताइए
फिर आपने कैसे कहा?
हम हम बीजेपी के आदमी नहीं है।
आप सुनो एक मिनट सुनिए।
आपने कैसे कहा कि हर पाँच साल बाद नोटबंदी होनी चाहिए?
नहीं नहीं, हम बीजेपी के हम बीजेपी के आदमी नहीं हैं।
और कौन कहेगा इस चीज़ को?
नहीं, बस।
इन लो इन भाइयों ने तो ना कही।
तो भाई तो भाई तो भाई साहब आप तो सपा के हो टोपी लगा रखी है आपने सपा की।
हाँ बिल्कुल देख रहे हो देख लो। अखिलेश भैया के आदमी है प्रॉपर अखिलेश भैया के ही आदमी रहेंगे और आप पीछे आगे तक।
हम्म। तो अखिलेश भैया की सरकार आ रही है?
जितना पैसा जितना पैसा बीजेपी ने खर्च करा उतना।
बिल्कुल सरकार आएगी हंड्रेड परसेंट आएगी।